आल्या भट की फिल्म आल्फा के सेट पर क्यूं बढ़ाई गई सिक्यॉरिटी? क्यूं सौ सी ज्यादा गार्ड इस सेट को प्रोटेक्ट करने में लग गए हैं? क्या इसकी वज़ा है कि मेकर्स फिल्म के सेट से लीग हुई पिक्चर से हैं परिशान? वेल, आल्या भट इन दिनों अपनी मच आंटिसिपेटर्ट फिल्म आल्फा पर काम कर रही हैं और लोग इस स्पाई उनिवर्स फिल्म का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं अब खबर है कि आल्या भट बॉलिवुड आक्टर बॉवी देओल के साथ एक आक्शन सीक्विंस की शूटिंग कर रही हैं रिपोर्ट के मुताबिक आल्या और बॉबी मुंबाई में फिल्म सिटी में एक हेवी सेक्योरिटी वाले सेट पर शूट कर रहे हैं आल्या भट आल्फा के साथ स्पाई वर्ल्ड की एक्साइटिंग जर्नी को शुरू कर रही हैं इस फिल्म की शूटिंग जुलाई के पहले हफ़ते में अंधेरी के वायरेफ स्टूडियो में शुरू हुई एक्साइटमेंट रिलीस तक कम हो जाता है शायद यही वज़ा है कि सिक्योर्टी को इतना टाइट रखा गया है रिपोर्टिडली फिल्म सिटी में आल्या और बॉबी एक डेंजरिस आक्शन सीक्विंस की शूटिंग कर रहे हैं कहा जा रहा है आल्या भट और बॉबी देवल ने इस आक्शन सीक्विंस के लिए काफी तयारी की है और ये शूटिंग चार दिन तक चलेगी और प्रोड्यूसर आदित्य चोपरा ने इंशौर किया है कि सेट पर कड़ी सिक्योर्टी हो और सौगार्ड्स मिलकर किसी भी तरह के लीग को रोक पाए फिल्म के सीन को एक्स्ट्रीमली सिक्योर सेट पर शूट किया जा रहा है जिसे आर्ट डिरेक्टर्स अमित्रे और शुबरतर चक्रबॉर्टी ने केरफुली डिसाइन किया है रिपोर्टेडली फेस टू फेस फाइट के लिए आलिया ने ब्लाक कलर की ड्रेस पहनी होई है और उनकी थाए पर बंदूब बंदी होई है जबकि बॉबी ने कटे हुए बाल और सौल्ट पेपर डाड़ी रखी है आलियभट इस फिल्म में अपने मार्शिल आर्ट स्किल्स को दिखाती नज़र आएंगी शिवरवेल डिरेक्टिड आलफा वायरेफ स्पा यूनिवर्स की फिल्म है जिसमें शर्वरी वाग भी है शर्वरी भी फिल्म में आक्शन अफटार में नज़र आएंगी कैसी और नील को इस फिल्म के लिए आक्शन सीक्वेंसिस डिजाइन करने का काम दिया गया है उन्होंने जवान टॉप गन मावरिक और जैक रीचर जैसे हिच फिल्म के आक्शन सीक्वेंसिस डिजाइन किये हैं तंक मावरिक पनले मावरिक शाहँ